सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
एंड द परफेक्ट क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की वर्कशीट नंबर थ्री डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। क्लास एट्थ की वर्कशीट है, सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, 19 जुलाई 2021 की वर्कशीट है। नेम ऑफ स्टूडेंट लिख लेंगे, नेम ऑफ क्लास टीचर लिख लेंगे। टॉपिक है बच्चों introduction to geometrical shapes part one. ज्यामिति संरचनाएं जो हैं, ये ज्यामिति संरचनाएं, इनका परिचय करवाया गया है, ये पार्ट वन है उसका। ठीक है, तो स्टार्ट करेंगे। Let's have a quick recap of basic geometrical concept. आइए हम ज्यामितीय अवधारणाओं को दोहराते हैं। ठीक है, जल्दी से। पॉइंट नेम, यहाँ पर नेम दिया हुआ है आपको कुछ ज्योमेट्रिकल जो ये आपको दी हुई है कॉन्सेप्ट्स थी, ठीक है, और इनकी फिगर यहाँ पर आपको दी हुई है। यहाँ पर आपको रियल लाइफ एग्जाम्पल लिखना है, जो आपकी रियल लाइफ है उसका कोई एग्जाम्पल्स उदाहरण देना है। ठीक है, तो यहाँ पॉइंट के बारे में पढ़ते हैं। A point is just a position, it has no thickness, no length and no breadth, it is dimensionless quantity. बिंदु बस बच्चों एक स्थिति होती है, इसकी कोई ना तो मोटाई होती है, ना इसकी लंबाई होती है, ना इसकी कोई चौड़ाई होती है। ये एक आयामहीन मात्रा होती है। ठीक है, कोई डायमेंशन नहीं होता इसका। इसकी symbolically written as point P. अगर आपको पॉइंट पी लिखना है, ठीक है, पॉइंट को आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, A B C D E F G M N O P, कुछ भी दे सकते हैं। तो ये एक पॉइंट है, ठीक है, इस टाइप से ऐसे करके जो आपकी पेंसिल या पेन की निडल है उससे ऐसे करके आप बना सकते हैं, ये पॉइंट बना दीजिए आप, ठीक है, ये कुछ इस टाइप से बन जाएगा। ठीक है, अब इसका रियल लाइफ एग्जांपल दे दीजिए, बॉटल कैप, जो बॉटल का कैप होता है, बॉटल का ढक्कन, उसको आप लिख सकते हैं। सेकंड है ए लाइन, ठीक है, लाइन क्या बच्चे, यहाँ साइड में क्वेश्चन आंसर भी दिया हुआ है, वो मैं अभी करवाऊंगी आपको, पहले हम पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं। लाइन क्या है? A line is a straight connected set of infinite number of points. एक रेखा जो होती है अनंत बिंदुओं का एक सीधा जुड़ा हुआ समुच्चय होती है। It extend infinitely in both direction, ये दोनों दिशाओं में अनंत असीम रूप से फैली हुई है। ठीक है, it has no end points, इसका कोई एंड पॉइंट्स नहीं होता। It can not be measure, इसे मापा नहीं जा सकता। ठीक है, तो देखिए लाइन की बात हो रही है, रेखा की। ठीक है, तो यहाँ सिंबॉलिकली रिटर्न कैसे लिखा जाएगा इसे, देखिए ये एक लाइन हो गई, कहीं तक भी जा सकती है ये, इसका एक तरफ पी लिख सकते हैं आप, एक तरफ क्यू, ऐसे नाम दे सकते हैं। ठीक है, अब जो हमारे रियल लाइफ एग्जाम्पल है वो हम लिख लेते हैं, या इक्वेटर। आपने देखा होगा ग्लोब, ग्लोब पे एक इक्वेटर होती है, इक्वेटर लाइन, ठीक है, जो विषुवत रेखा बोलते हैं हिंदी में, और जो बिल्कुल बीचों बीच से उसे बिल्कुल बराबर बांटती है, इक्वली डिवाइड करती है अर्थ को, ठीक है, नॉर्थ एंड साउथ में। तो ये हम लिख देंगे। थर्ड है लाइन सेगमेंट। लाइन सेगमेंट के बारे में पढ़ लेते हैं। A line segment is a part of a line starting at a point and ending at another point.
लाइन सेगमेंट बोलते हैं बच्चों रेखाखंड को। रेखाखंड एक बिंदु से शुरू होकर दूसरे बिंदु पर समाप्त होने वाली एक रेखा का भाग है। जैसे कि यहाँ एक बिंदु से शुरू हो रहा है, दूसरे बिंदु पर खत्म हो रहा है। इसको आप पी क्यू क्यू पी कुछ भी नाम दे सकते हैं, आर एस ए बी कुछ भी नाम दे दीजिए। So it has two end points, इसके दो अंत बिंदु होते हैं। It can be easily measured, इसे आसानी से मापा जा सकता है। जैसे कि आप डेली लाइफ का एक एग्जाम्पल लिख सकते हैं, रियल लाइफ का पीस ऑफ चॉक। आपने एक चॉक का टुकड़ा देखा होगा, बोर्ड पर काम कराती हैं मैम स्कूल में, आप उसे मेज़र कर सकते हैं, माप सकते हैं, ठीक है। उसके एक एंड होता है दोनों तरफ से, आप उसकी लंबाई को नाप सकते हैं, तो उसे लाइन सेगमेंट का एग्जाम्पल में लिख देंगे। रे, किरण जो होती है, इसके बारे में पढ़ेंगे। A ray is a part of a line starting from a point and extending infinitely in one direction. एक किरण रेखा का एक भाग है, किरण एक रेखा का भाग होता है एक, जो कि एक बिंदु से शुरू होता है, ठीक है, और असीम रूप से फैला हुआ होता है। शुरू तो एक पॉइंट से होता है, लेकिन फिर ये कहीं तक भी जा सकता है बच्चों, ठीक है, कहीं तक भी, कोई इसकी मतलब इसका एंड नहीं होता, दूसरा इसका छोर का एंड नहीं होता। A ray has only one end point, इसका बस एक ही अंत बिंदु होता है। जैसे कि आप एक तीर का एग्जाम्पल ले लीजिए, आप तीर को कितना ही बड़ा बना लीजिए, उसका एक तो पॉइंट आपको पता होगा, दूसरा पॉइंट्स की आप कितनी भी लंबाई रख सकते हैं। या एक सूरज की किरण लिख लीजिए, यहाँ पर आप सनरेज भी लिख सकते हैं, सबसे अच्छा एग्जाम्पल इसका सनरेज, सूरज की किरण, ठीक है, सनरेज इसका एग्जाम्पल हो सकता है रेज का, क्योंकि उसकी किरण सूरज से शुरू होती है लेकिन कहीं तक भी जा सकती है, ठीक है, उसका कोई एंड नहीं है। अच्छा, अब नेक्स्ट देखेंगे इंटरसेक्टिंग लाइन। इंटरसेक्टिंग लाइन का मतलब होता है प्रतिच्छेदी रेखाएं। When two lines in a plane meet at a point, जब समतल में कोई दो रेखाएं एक बिंदु पर मिलती हैं, ठीक है, एक बिंदु पर तो मिल रही हैं, एक रेखा ऐसे जा रही है, एक रेखा ऐसे जा रही है, तो एक बिंदु पर तो मिल रही है लेकिन एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं ये रेखाएं, उन्हें क्या बोलते हैं? These are called intersecting line, प्रतिच्छेदी रेखाएं कहलाते हैं। जैसे ये एक लाइन पी हो गई है, एक इसे बिल्कुल एक ही पॉइंट पर काट रही है, क्यू हो गई, ठीक है। एक एग्जाम्पल ले सकते हैं डेली लाइफ का, द लेटर एक्स, जो कि हम अल्फ़ाबेट में देखते हैं, वो ऐसे ही इसका ही इंटरसेक्टिंग लाइन का एग्जाम्पल है। सेकंड है बच्चों पैरेलल, नेक्स्ट है सॉरी पैरेलल लाइंस, समानांतर रेखाएं बोलते हैं इन्हें। When any two lines in a plane never meet anywhere even after extending infinitely, जब किसी समतल में कोई दो रेखाएं अनंत विस्तार के बाद भी नहीं मिलती, उन्हें समानांतर रेखाएं कहलाते हैं। जैसे ये रही पी क्यू, एक रेखा हो गई ये पी क्यू, एक हो गई आर एस, ठीक है। तो देखिए बच्चों, इस टाइप से जब दो रेखाएं होती हैं, ठीक है, तो उन्हें क्या बोलते हैं? पैरेलल लाइंस, जो आपस में कभी नहीं मिलती ना एक दूसरे को काटती हैं। उसका एक एग्जाम्पल लिख सकते हैं आप, रेल ट्रैक्स, ठीक है।
रेल ट्रैक्स होता है, ये रेलवे ट्रैक्स भी लिख सकते हैं। तो ये रेल की जो पटरी होती है बेसिकली उसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है वो इसका, तो वो हमने लिख दिया। प्लेन के बारे में पढ़ते हैं। A plane is a flat surface, plane एक समतल आकृति है। It extended infinitely in all direction, ये सभी दिशाओं में फैली हुई है। It has no boundaries, इसकी कोई सीमा नहीं है, ठीक है। प्लेन तो कुछ भी मतलब बिल्कुल एकदम प्लेन चीज़ जिसकी कोई सीमा ही ना हो, कहीं तक भी फैला हुआ हो, उसका एक एग्जाम्पल लिख लीजिए आप, प्लेग्राउंड, रियल लाइफ का प्लेग्राउंड, खेल का मैदान, ठीक है। अब आगे देखते हैं एंगल। एंगल मीन्स होता है बच्चों कोण। An angle is a figure made by two rays meeting at common point. कोण दो किरणों द्वारा उभयनिष्ठ बिंदु पर मिलने से बनी आकृति है। देखिए दो रेखाएं ले लीजिए, एक रेखा ही हो गई, एक रेखा ही हो गई। अभी एक बिंदु पर मिल रही है ना, ठीक है, ये एक बिंदु पर मिल रही है, कॉमन पॉइंट पर दोनों एक ही बिंदु पर मिल रही हैं, ठीक है। तो यहाँ जो बनता है वो एंगल बनता है। This common point is called vertex, इसे शीर्ष बोलते हैं इस वाले पॉइंट को। ये देखिए यहाँ पर ले लीजिए, इसे शीर्ष बोलते हैं। और ये क्या होती हैं, इसकी रेज होती हैं, ठीक है। और एंगल तो बच्चों आपको समझ में आ गया एंगल किसे कहते हैं। अब हम एंगल देख लेते हैं कौन कौन से एंगल होते हैं। पहला देखेंगे ज़ीरो डिग्री, ठीक है। तो देखिए आप सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं, एक ही ये पॉइंट हो गया, पॉइंट से इस रेखा पर ज़ीरो डिग्री एंगल बनेगा, जैसे कि यहाँ पर बना हुआ है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, when the final ray coincides with the initial ray without any rotation then the formed angle is zero angle. जब कोई भी मतलब अंतिम बिंदु, अंतिम किरण बिना किसी घूर्णन के प्रारंभिक किरण के साथ संपाती हो जाती है, उसे शून्य अंश कोण कहते हैं। जैसे कि इसके साथ ये वाली शून्य अंश के साथ ही ये रेखाएं मिल जाए तो क्या कहलाते हैं, ये वाली जो किरण है ये इस वाली रेखा पर मिल जाए, बिल्कुल इसी पर रहे, तब ज़ीरो डिग्री एंगल बोलते हैं उसे, जैसे कि यहाँ पर है। अब नेक्स्ट देखते हैं। अब बच्चों एक्यूट एंगल किसे बोलते हैं, an angle has less than 90 degree is called acute angle. अब देखिए बच्चे ये एक रेखा हो गई, इसके बिल्कुल बीचों बीच यहाँ जो कोण बनता है वो तो होता है राइट एंगल, जो कि यहाँ बता हुआ है। An angle equal to 90 degree is called right angle, ठीक है। 90 डिग्री एंगल हो गया ये बिल्कुल ऐसे, ठीक है। अब इससे कम पर जितने भी कोण बनेंगे, ठीक है, ये हो, ये हो या ये वाला हो, तो वो क्या होते हैं, एक्यूट एंगल होते हैं, मतलब 90 से कम। अगर यहाँ पर कोई बनता है, यहाँ पर कोई बनता है, यहाँ पर कोई बनता है, और ये एक रेखा होती है, ठीक है। और अगर इससे अधिक बनता है तो वो क्या होता है, ऑब्ट्यूज एंगल होते हैं, ठीक है। अगर 90 डिग्री से अधिक होते हैं, जैसे कि यहाँ पर बताया हुआ भी है, an angle has more than 90 degree and less than 180 degree, और यहाँ से कम होना चाहिए, ठीक है, यहाँ से कम हो यहाँ तक के बीच में।
यहाँ जितने भी एंगल बनेंगे वो क्या हो जाएंगे, ऑब्ट्यूज एंगल हो जाएंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है स्ट्रेट एंगल। बिल्कुल 180 डिग्री आप लाइन खींच कर देखिए, उस पर जो कोण बनेगा वो कैसा होगा, स्ट्रेट एंगल होगा। An angle equals to 180 degree is called straight angle. तो बिल्कुल देखो सीधी रेखा में जो कोण बनता है ये रहा, ठीक है, जिसकी, जिसका माप 180 डिग्री होता है वो कौन सा होता है, स्ट्रेट एंगल होता है। नेक्स्ट देखेंगे reflex angle. An angle has more than 180 degree and less than 360 degree is called reflex angle. अब देखिए हमने यहाँ तक 180 डिग्री की बात कर ली, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हो तो 0 डिग्री, फिर यहाँ से बढ़े यहाँ तक अगर कोई एंगल बने तो वो क्या है, यहाँ से यहाँ तक कोई एंगल बन रहा है तो वो क्या है, एक्यूट। यहाँ पर बनता है तो क्या है, राइट एंगल। अगर यहाँ बन जाए कोई एंगल तो ऑब्ट्यूज। अब देखिए यहाँ से फिर अगर हम वापस लौट के यहाँ पर आ सकते हैं, यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ तक अगर हम पूरा करते हैं तो ये हो जाएगा बच्चों कंप्लीट एंगल, ठीक है। तो कंप्लीट एंगल कौन सा होता है, जो पूरा 360 कंप्लीट करता है। An angle equals to 360 degree also has a one complete rotation is called complete angle. जैसे कि यहाँ से शुरू किया वापस से यहाँ, लेकिन अगर यहाँ से लेकर यहाँ तक, मतलब यहाँ से लेकर और यहाँ तक कोई एंगल बनता है तो वो होता है रिफ्लेक्स एंगल, ठीक है। इसे बोलते हैं प्रतिवर्ती कोण। इस टाइप से कोई कोण ऐसे करके बन रहा है तो वो क्या हो गया, ये हो गया रिफ्लेक्स एंगल। तो I hope आपको समझ आ गया होगा। आप क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं बच्चों, क्वेश्चन आंसर देखते हैं। Let's do question number 1 है, draw a line segment A B of the length of 7.3, 7.3 centimetre लंबा एक रेखाखंड ए बी खींचिए। तो एक रेखाखंड ए बी खींच लेते हैं हम। देखिए ये रहा आपका आंसर नंबर 1 है ये। पे-, आप स्केल रखिए और 7.3 सेंटीमीटर का ये ए बी के नाम से एक रेखाखंड खींच लीजिए, ठीक है। लाइन सेगमेंट लिख देना आप। क्वेश्चन नंबर 2 है, in a clock tell the type of a angle between the hour and and minute and whenever it has 3 A M, 6 A M, 9 A M, 12 noon. आपको क्या करना है, एक घड़ी में घंटे की सुई और मिनट की सुई के बीच के कोण का आपको टाइप बताना है कि कौन सा कोण है जब उसमें टाइम हो रहा हो, या तो उसमें 3 ए एम का टाइम हो, 6 ए एम का, 9 ए एम का, या फिर 12 नून हो रहे हों। तो देखिए आपको कैसे बनाना है मैं आपको बता देती हूँ। देखिए बच्चों, आप ऐसे बनाएंगे, ठीक है। घड़ी में आप एक सर्कल बना देंगे, उसमें यहाँ 12, 3 या 9 या 6 लिख देंगे ऐसे करके, ठीक है। अब इसमें आपको 3 ए एम दिखाने हैं, आप ENGLISH MEDIUM वाले ये लिखेंगे 3 ए एम और आप नीचे लिख देंगे राइट एंगल 90 डिग्री। ये कौन सा एंगल हो गया, राइट एंगल 90 डिग्री। फिर आप घड़ी में ऐसे 6 बना देंगे, 6 ए एम का टाइम, ठीक है, यहाँ 6 ए एम लिख देंगे और यहाँ पर आप लिख देंगे स्ट्रेट एंगल, 180 डिग्री। ये कौन सा एंगल है? स्ट्रेट, बिल्कुल सीधा 180 डिग्री का। उसके बाद बच्चों आप दो और घड़ी बनाएंगे, ऐसे क्लॉक बनाएंगे, ठीक है। एक में आप क्या लिख बनाएंगे, ऐसे 9 बजा देंगे, ठीक है। ये, ये वाली जो, ये वाली सुई है ये आप ऐसे बना देंगे और ये वाली, ठीक है। और फिर आप उसमें टाइम बता देंगे नाइन ए एम, ठीक है। और यहाँ पर आप लिख देंगे ये कौन सा एंगल बनता है इसमें, राइट एंगल 90 डिग्री। फिर एक ऐसे घड़ी बनाएंगे, इसमें आप 12 नून बनाकर दिखा देंगे। ये रहा 12 नून, इसमें ये देखिए यहाँ से स्टार्ट हुआ था ये आपका, और यहाँ से यहाँ पूरा सर्कल करते हुए यहाँ आ गया, ठीक है। 12 बजा दिए इसने। तो आप इसमें क्या लिखेंगे, आप इसमें लिखेंगे बच्चों कंप्लीट एंगल 360 डिग्री का बनता है इसमें, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, can we measure the length of arms of an angle. क्या हम किसी कोण की भुजाओं की लंबाई को माप सकते हैं? ऑल्सो टेल द रीज़न, आपको रीज़न भी देना है, कारण भी बताना है। तो आप इसका आंसर लिखेंगे, यह है आंसर नंबर 3 का, ठीक है। आंसर नंबर 3 में लिखेंगे we can not measure as the arms can be extended to any length and angles always remain same. हम नहीं माप सकते क्योंकि जो, अ, इसकी आर्म्स होती हैं उन्हें, उनकी लंबाई को कहीं तक भी बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। उसकी लंबाई इन्फिनिट होती है बच्चों, अनंत होती है, और उसके एंगल्स जो होते हैं वो हमेशा सेम रहते हैं, ऐसे के ऐसे रहते हैं, लेंथ बढ़ने का उन पर कोई, कोई असर नहीं होता। तो इस पर यहाँ आप फुल स्टॉप लगा देना और आप इतना आंसर लिख देंगे बस। अब क्वेश्चन नंबर 4 है। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, यहाँ पर क्या करना है क्वेश्चन नंबर 4 में, draw an angle of 30 degree, 60 degree, 100 degree, 120, 150, 210 degree, 270 degree with the help of protractor. Protractor की हेल्प से आपको ये एंगल्स बनाने हैं, तो बनाते हैं हम इन्हें, कैसे बनाने हैं हमें देखेंगे हम। देखिए ये हो गया 30 डिग्री का, ऐसे बनाएंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे 10 20 30, ठीक है। फिर 60 डिग्री का बना देंगे सेकंड नंबर पर, 30 के बाद 30 और 60 का ऐसे बन जाएगा। फिर आप बना देंगे बच्चों 100 का, 90 यहाँ वो होता है, ठीक है। और ये थोड़ा सा ही ज़्यादा है तो ये कितने का हो गया, एक्यूट से थोड़ा सा ज़्यादा है ना, ये ऑब्ट्यूज एंगल है, तो ये 100 का हो गया, तो ये 100 ऐसे बना देंगे, 120 ऐसे बना देंगे। अच्छा, अब ये नेक्स्ट कौन सा है, 150 का ऐसे बना देंगे, 100 से मैं 50 और ऐड कर दो ऐसे बन जाएगा। अब 210 यहाँ से स्टार्ट करते हुए यहाँ तो हो गया 180, 30 और बढ़ा देंगे तो ये ऐसे करके कौन सा बन जाएगा, 210 डिग्री का एंगल बन जाएगा। प्रोटेक्टर की हेल्प से बना सकते हैं आप, स्केल से एक लाइन खींचेंगे, फिर एक आप मार्क करेंगे 210 कहाँ तक बैठता है, फिर 210 का बना देंगे। और ये नेक्स्ट आप बना देंगे बच्चों 270 का, ये इस तरह से बनेगा बिल्कुल, ठीक है। ये हो गया 270 का। तो ये आपकी वर्कशीट हो गई है सॉल्व, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट video में। अगर आपको हमारी video पसंद आई है तो प्लीज़ हमारी video को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.